प्रयागराज की पावन धरती पे कुंभ 2024 का आगाज हो चुका है, जिसे 2025 में होने वाले महाकुंभ का ट्रायल माना जा रहा है। लगभग दो महीने चलने वाले इस मेले में साधु संत कल्पवासियों के साथ उत्तर प्रदेश, भारतवर्ष ही नहीं बल्कि देश विदेश के तमाम लोग यहाँ आते हैं, जो दान पुण्य के साथ अपनी संस्थाओं के माध्यम से मिलने वाली सुविधाओं को जनमानस से अवगत कराते हैं। इसी क्रम में हमारे साथ अनिकेत स्माइल फाउंडेशन के डायरेक्टर डॉक्टर अखिलेश कुमार द्विवेदी हैं, जो अपनी संस्था के माध्यम से निःशुल्क स्वास्थ्य एवं कैंसर जन जागरूकता का अभियान चला रही हैं, जिससे लोगों को कैंसर होने के कारण, प्रकार, लक्षणों व दवाइयों की जानकारी दी जा रही है। जिनके सहयोगी के रूप में डॉक्टर देवेंद्र कुमार यादव, कैंसर रोग विशेषज्ञ स्वरूप रानी, डॉक्टर राम सिंह कुष्ठ रोग विशेषज्ञ, एकता चतुर्वेदी, मैनेजिंग डायरेक्टर वंदना यादव, समाज सेविका धर्मेंद्र राघवेंद्र द्विवेदी संग देशवासी मौजूद रहे।
आज उत्तर प्रदेश प्रयागराज की पावन नगरी गंगा जमुना सरस्वती की जहाँ तहजीब कही जाती है, उस पावन क्षेत्र में न्यूज़ 21 चैनल के माध्यम से हम लोग आए थे। बहुत ही अच्छा दिन है। आज 22 जनवरी यादगार रहेगा। देश ही नहीं, विदेशों में भी भगवान प्रभु श्री राम जी अयोध्या में आज विराजमान हो चुके हैं और उसी उपलक्ष्य में आज हम लोग माँ गंगा के तट पर पे ही आए हुए हैं। यहाँ पे उत्तर प्रदेश ही नहीं, देश ही नहीं, विदेशों से भी लोगों ने यहाँ पे अपनी अपनी संस्थाओं, फर्म की यहाँ पे ज़मीनें लेकर के अपने संस्था के प्रचार हेतु यहाँ पे दो महीने कल्पवासियों के साथ रहते हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पूजा अर्चना हो रही है। हमारे साथ ये देखिए अनिकेत इस्माइल फाउंडेशन जसरा प्रयागराज की ओर से ये निःशुल्क स्वास्थ्य एवं कैंसर जन जागरूकता, स्वास्थ्य परीक्षण, दवा वितरण आदि का ये कैंप लगा हुआ है। यहाँ अदानी पंडित जी द्वारा पूजा पाठ भी हो रही है। यहाँ कुछ लोग आए भी हुए हैं। आइए मुलाकात करते हैं, पता करते हैं ये किस लिए यहाँ पर रखा गया ये पूजा अर्चना। अभी मेला भी पूरे तरीके से बसा नहीं हुआ है और उसके पहले यहाँ किस टाइप का यहाँ पे यज्ञ हो रहा है या पूजा पाठ हो रहा है, आइए मुलाकात करते हैं। यहाँ कुछ लोग आए हुए हैं। भाई साहब, यहाँ पूजा किस लिए हो रही है और यहाँ क्या हो रहा है? ये जो आपने कैंसर का ये बताया है इसमें बैनर में, इसमें ये क्या समझा जाए, पब्लिक को क्या पता चलेगा इससे?
इससे पब्लिक का ये पता चलेगा कि यहाँ जो है स्वास्थ्य परीक्षण मेनली जो है कैंसर के लिए रखा गया है, जो कि माघ मेले में कोई भी ऐसा कैंप नहीं है जो कि कैंसर पे अवेयर कर सके, कैंसर पे स्क्रीनिंग टेस्ट कर सके या कैंसर संबंधित कोई जानकारी दे सके। ये फाउंडेशन अनिकेत स्माइल फाउंडेशन इसलिए बना हुआ है कि लोगों को जो है सहारा देने के लिए कैंसर अगर किसी प्रकार के किसी को कोई भी सहायता चाहिए तो अनिकेत स्माइल फाउंडेशन दिन रात अथक और मेहनत के साथ उसके साथ लगकर उसको निःशुल्क उसका स्वास्थ्य परीक्षण कराएगा, डॉक्टरों से मिलवाएगा और जो है भविष्य में किसी प्रकार की किसी को कोई दिक्कत हो तो अनिकेत स्माइल फाउंडेशन से वो संपर्क कर जो है अपने स्वास्थ्य का लाभ उठाए।
आपने ये सपना क्या समझ के ये पिरोया जो आज आप प्रयागराज की पावन धरती पर आप लोग ये कैंप लगा रहे हैं?
मेरा एक बच्चा अनिकेत द्विवेदी था, जो उसे ब्लड कैंसर हुआ था और ब्लड कैंसर के दौरान हमने जो है दोनों पति पत्नी मिलकर हम टाटा बनारस में रहे, होमी भाभा कैंसर हॉस्पिटल में। मैं एक साल तक उसके साथ पूरा रहा, पर उस बीच इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव रहा ज़िंदगी में उस बच्चे को, अनिकेत को, कि हमारी जो रूह, जो मेरी आत्मा हो थी वो कांपती थी। मैं रोता था उसके सामने तो कभी उसे अनुभव होने नहीं दिया, पर फिर भी हम पति पत्नी रोते थे उसको, उससे दूर हटकर। पर बच्चा मेरा इतना अनिकेत जो है इतना साहसी था, इतना बोल्ड था कि वो कभी भी जो है परेशान होता ज़रूर था, पर उसको कष्ट देखकर हम लोग बहुत परेशान होते और लोगों के लिए वो प्रेरणा बनता था। वो छोटा बच्चा ज़रूर था, पर इतना उसके अंदर हौसला था कि जब भी डॉक्टर उससे कहते कि बेटा सुई लगवाना है तो हाथ आगे बढ़ा देता था, पर फिर भी बच्चा जो है आ, इस दुनिया में अब नहीं है। और ये जो परेशानी रही अनिकेत के जीवन में, उसको सोचकर कि भविष्य में ऐसे छोटे बच्चों के लिए मैं फाउंडेशन बनाऊं अनिकेत के नाम से। अनिकेत इस दुनिया में अब तो नहीं रहा, पर अपने पीछे बहुत बड़ी सोच उसने छोड़ कर गया है, एक छोटी सोच है। मैं चाहूँगा हमारे साथ डॉक्टर साहब की पूरी टीम है, इलाहाबाद मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर देव कुमार यादव जी भी हमारे साथ हैं, जो भूमि पूजन हमारे साथ समझिए सहयोगी नहीं कहिए कि ये फाउंडेशन के संस्थापक भी हैं। मैं दोनों मिलकर एक छोटी सोच थी, इसको आगे बढ़ाने का कार्य हम दोनों कर रहे हैं। आज जो है माघ मेला में ये कैंप जो है अनिकेत स्माइल फाउंडेशन श्री कृष्णा मार्ग पर लगा हुआ है। जो भी जब चाहे जैसे भी चाहे कैंसर के लिए जो है हमसे मदद मांग सकता है, हम मदद उसके लिए तैयार हैं। हमारे डॉक्टर देव कुमार यादव जी भी हैं, मेडिकल कॉलेज में कैंसर रोग विशेषज्ञ हैं। ये दिन रात जब भी अनिकेत स्माइल फाउंडेशन की बात आती है, अनिकेत स्माइल फाउंडेशन के लिए दिन रात तैयार रहते हैं, हर तरीके से मदद। मेरे साथ कुछ हमारे ऐसे भी लोग आए हुए हैं कैंप में कि जो डॉक्टर साहब के देख रेख में जो उनका इलाज चल रहा है, उनमें से अंकुर एक लड़का है, उसके चाचा का कैंसर का इलाज चल रहा है, उसमें डॉक्टर देव कुमार जी काफ़ी सहयोग कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ। और भविष्य में किसी प्रकार की कोई दिक्कत होगी तो हम लोग दिन रात इसके लिए तैयार हैं कैंसर के लिए।
आपका पर, पूरा परिचय?
मैं doctor Akhilesh Kumar Dwivedi, Aniket Smile Foundation का मैं संस्थापक और यहीं प्रयागराज में मैं मोतीलाल नेहरू डिग्री कॉलेज कौंधियारा में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ।
मेरे साथ ये भैया ने अपना परिचय दिया और साथ में डॉक्टर साहब भी हैं कैंसर के, आइए उनसे भी मुलाकात करते हैं। डॉक्टर साहब, आप इस कैंप के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
अ, मैं डॉक्टर देव कुमार यादव मैं सहायक आचार्य हूँ मैं सहायक आचार्य हूँ मेडिकल कॉलेज में। तो इस कैंप के माध्यम से हम यहाँ पे चूँकि बहुत सारी भीड़ आती है मेले में बहुत से लोग हर तरह के तरह के लोग आते हैं। बहुत ज़्यादा लोगों तक अपनी बात पहुँचा सकते हैं लोगों को अगर कुछ आवश्यकता है कुछ जानकारी चाहिए उनको तो आके यहाँ पे मिल सकते हैं हमसे। हमारा अभी तो हम शुरुआत कर रहे हैं हमारा प्लान ये है कि हम यहाँ पे रोज़ कैंसर के लिए कुछ कैंप करेंगे कुछ जागरूकता के लिए कुछ कार्यक्रम करेंगे तो लोगों को जागरूकता उससे बढ़ेगी। कैंसर में सिर्फ़ जानकारी ही है जिससे जिससे हम बच सकते हैं उससे और बाकी अगर कैंसर हुआ या उसकी स्टेज बहुत बढ़ गई तो हम कुछ कर नहीं पाएँगे उसमें। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि समय रहते ही मरीज़ हमारे पास आ जाए, उसका इलाज हो, उसके लिए जानकारी सबसे बड़ा कारण जो हथियार हमारे हाथ में है वही है।
यहाँ ट्रीटमेंट करने की भी कोई व्यवस्था रहेगी कि केवल मरीज को केवल बताने के लिए, गाइड करने के लिए ही रहेगी?
ट्रीटमेंट की व्यवस्था यहाँ नहीं होगी, यहाँ पे सिर्फ़ गाइडेंस के लिए कि अगर कैसे उनको लक्षणों को पहचानना है, कैंसर के शुरुआती लक्षण क्या हैं, कैसे उनको पहचानना है, कैसे समय रहते डॉक्टर के पास जाना है। किसी को कैंसर अगर डायग्नोस भी होता है तो हम उसको मेडिकल कॉलेज या जहाँ भी वो चाहता है वहाँ उसको रेफर के लिए हम भेज तैयार हैं उसके लिए। बाकी ट्रीटमेंट की फैसिलिटी यहाँ नहीं होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये बहुत ही अच्छा इन्होंने संकल्प लिया है, जो कि आज हमारे ख्याल से इसी संकल्प को लेते हुए, इस कैंप को संकल्प को ले।